यह उट्सुप गई इसके से आफ सभी लोग वेलकम बैक टू अधर गेम प्ले वीडियो तो गैस सारे जम लोग दुबार से के लिए जा रहे हैं DDA5 तो जैसे के आफ सभी लोग को पता होगा कि लास्ट वाले एपिसट में मिलिटरी कर लोगो मैंने एक रॉयल विंटेज कार गिफ्ट करी थी क्योंकि उसने उस हैकर को ट्रैवर को छोडने की पर्मीशन भी दे दी थी अब उस हैकर ने में एक सीक्रेट लोकेशन पर मिलने के लिए बुलाया था और वहाँ पर जाकर हमने ट्रैवर को ले लिया लेकिन जब हम लोग वहां से वापिस आ रहे थे तो ब कि मैंने उस गाड़ी को एक खाई में फैका और अच्छी बात हुए थी कि ट्रैवर और फ्रैंक्लिन भी साइटाइम पर कूद गए और जो गाड़ी का बोंब है कुछ देर बाद ही वो ब्लास्ट हो गया जिससे किसी को कोई भी नुक्सान नहीं पहुचा और हम लोग दू अच्छान है तो उसके लिए तुम्हें बिग माफिय को भी मरवाना पड़ेगा अब यह जो चीज है नहीं को काफी जदा बेकार लगी मिलिटरी गनल की मलताब इस चीज के बीच में बिल्कुल भी डिसीशन नहीं लिया जा सकता क्योंकि यह दोनों ही हमारे काफी अची द बात की बात है और इसके जो आगर क्या करना है कैसे करना है सब कुछ लेस्टर बताएगा तो भी लेस्टर के पास मैं चलूँगा थोड़े देर बाद लेकिन गाइस अभी आपको एक चीज दिखाता हूँ जो मेरी गोल लिमोजिन थी ना आपने नोटिस कर आओका लास्ट इसको मैं अपने साथ लेकर चलता हूँ तो की गाइस अभी ना फिलार यहाँ पर इसके एकसराइस खतम हो चुकी है और गाइस यह कह रहा है कि अपनी गोल लिमोजिन को अपने घर से ड्राइब करके ले गया था दूसरे वाले गयरास तक ताकि कोई घर से चोरी वोरी करकर ना ले जाए वैसे काम तो इसने बिल्कुल ठीक कर रहा है लेकिन मुझे यह नी समझा रहा कि आखिरकार इतनी बड़ी गाड़ी इतनी महेंगी गाड़ी से उने ड्राइब कैसे कर ली यह मतलत लिमोजिन इतनी जादा लंबी गार है इसको ड्राइब करना थोड़ा बहुत भी जल्दी से जलकर देखते हैं वाँ पर अपनी गोल्ड लिमोजिन है या फिर नहीं है और यार मैं काम करता हूं अपनी जो बुगाटी डीव है ना जो कि हमने एक रेस टॉर्नमेंट में जीती थी वो इस टाइम पर मार्टिन मदरासों के घर के बाहर खड़ी हुई है अ जल्दी से में अपनी गाड़ी को यहाँ पर राइट मोड़ता हूं तो अच्योव अपनी गाड़ी को यहीं पर खड़े करते हूं अभी जल्दी से अंदर चल कर देखताूं की आकिरकार इसने अंदर गोर्ल लिमोजिन खड़ी करी थी या फिर यह जूट बोल रहा है वैस एक दूम वैसी वैसे शाइन कर रही है वैसे अच्छी बात अपनी गाड़ी बिल्कुल भी गंदी नहीं हुई और चोरी होने करना खत्रा का इस बहुत जाद है को पूरी प्योर गोल्ड की का रहा है तो चल्दी से अपनी गाड़ी में बैठते हैं और यहां से निकल लेते है सिधा मार्टिन मदरासों के घर के लिए और वहां पर जाकर नगाए सभी मैं जल्दी से अपनी बुगाटी डिपो भी लेकर आने वाला हूं वैसे बुगाटी डिपो मैं इसको यह दे दूँगा यह अपना लेकर आएगा और बाकी मैं चले जाओंगा सिधा बैनी के पास यार जितना भी शोरूम से रिलेटिट काम है उसको खतम करते है क्योंकि बैनी कहा रहा है कि काफी सारी गाड़ियों के ओर भी आया है और तीन-चार गाड़िया नहीं हमें लिबर्टी सिटी से खरीद के भी लाने है मत्तलब बहुत सारे काम है नया शोरूम भी खरीदना है वो जो शोरूम है आजकल छोटा पड़ जाता है और वैसे इस टाइम पर हमें गैंग्स्र को गारा से खतरा नहीं है तो हम कहीं पर भी शोरूम खोल सकते हैं पहले तो यह था हमने शोरूम नॉर्मली ओपन खोला था लेकिन उसको उपर अटाक होगे था पुरा जला दिया सारी गाड़ियां ब्लास्ट होगी थी बट अभी इतना खतरा नहीं है सब लोग हमसे डरते हैं तो कोई भी अपने उपर अटैक नहीं करेगा तो चलो काई सबीना फिलाल मैं अपनी गाड़ी लेकर पहुंचने वाला हूं सिदा मार्टीन मद्राजों के घर पर और काफी ब बुगाटी डिवो काफी जाता गंदी हो चुकी है बंतलब क्यार ऐसा लग रहा है एक महीने से आपर खड़ी है तो चले काम कर भाई जिमी यह गाड़ी तू चला अपनी लेकर चलाता हूं तो अभी जल्दी से लेकर चलते वाश वाश करवाते हैं बाकि यह बीना मिलने के ड्राइविंग आगी है तो भाई अराम से चला वाई कितनी तेज भगा कर ले जा रहा है तो चलो कोई ने भी फिलाल मैंने से बोल दिया वोश वोश करवागे गाड़ी एकदम अराम से पाक कर दियो बाकि अभी न हम लोग फटावट यहां से निकल लेते हैं यह तो कुछ ज़्यादा तेज नहीं चला रहा है मेरे को लगता था ट्रैवर सबसे तेज चलाता है लेकिन यह तो उससे भी ज़्यादा ट्रिपल स्पीड में चला रहा है तो कि गाइस अभी ना फिलाल जिमी अपनी बुगाटी डीवो लेकर यहां से सीधा जा चुका है मुझे अपनी फुल स्पीड में बगाते बगाते निकल लेता हूं तो उकी गाइस अभी ना फिलाल में अपनी लेंबोग नी स्यान लेकर पहुचने वाला हूं सीधा लेस्टर की फैक्टरी में यानि कि जो लेस्टर का सीक्रेट बेस है वहां पर तो भी जल्दी से में अपनी गाड़ी क यहां पर आने के ना तीन-चार रास्ते है अब पहला रास्ता तो समलो यह हो गया दूसरा रास्ता यह हो गया और तीसरा रात पीछरी रेलवे ट्रैक वाला है और एक गली ना गाइस यहां पर भी जा रही है अभी फिलाल में इधर तो आगे हूं और गाइस मैंने एक लग रही है लेकिन गाइस एक बात बताओं यह ना देखने में में मेरको अपनी लेंबोगनी लग रही है आप लोग को याद होगा काफी टाइम पहले ना सेम टूसेम ऐसी लेंबोगनी बैनी ने हमारे लिए मोडिफाय करी थी जिसको हम लोग एक जगा पर छोड़ कर आ बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल रहा था उसको लेकर आने का फिलाल देखने में वैसे ही लग रही है तो चलो गया जबी फिलाल मैं यह पर ओफिस के अंदर तो आज चुका हूँ फ्रैक्लिन तो अपना चिल मार रहे है लेकिन ट्रैवर इतना चाहता उदास क्यों है अभी अभी ना मेरी फिलाल यहां पर लेस्टर से बात हो चुकी है और लेस्टर कह रहा है कि अभी ना वो पूरी कोशिश करेगा कोई ऐसा प्लैन बनाने की कि जिसके अंदर हम लोग अंडर वोटर माफिय को भी बचा ले और हमें बिग माफिय को मारना भी ना पड़े अब हैर दे ले के लिए क्योंकि इस टाइम ना में टैरिस से बहुत जादा खत्रा है बागी वरना अभी तक तो ट्रैवर जा चुका होता तो यार देखो अभी तक तो फिलाल लेस्टर ने ट्रैवर को यहीं पर रोक के रखा हुआ था कि जब तक माइकल नहीं आ जाएगा में जब तक तुम तीनों एकठे नहीं हो जाओगे तब तक शहर से भार नहीं निकलना अभी फिलाल यहाँ पर हम तीनों भी एकठे हो चुके हैं यार अभी ना में ट्रैवर को छोड़ कर आना पड़ेगा तो यार अभी जल्दी से यह दोनों गाड़ियां तो अभी किसी काम की नहीं ह अभी जल्दी से अपनी गाड़ी में बैठते हैं और फटवर से जो डिकी है बंद करवा कर यहां से निकल लेते हैं सीधा ट्रैवर के गाउं के लिए वैसे भी ना में ट्रैवर के गाउं पे नहीं जाना उस तो थोड़ा आगे जाना है तो चलो गाइस ओल्द एन फटवर कर यहां पर पुलिस की रेट होती है ना तो हम लोग ऐसे ऐसे रास्तों से निकल कर भाग सकते हैं कि किसी को कुछ भी मालूम भी नहीं पढ़ने वाला वैसे अर अभी यह भी सीधा रस्ता है ट्रैवर के गाउं जाने का बाग क्यार यहां से मेरे को लेफ्ट लेना हाईवे यह पता नहीं क्या सीन है खर चोड़ो जो भी है अभी जल्दी से यह जो रासान है यह शौटकट भी है उतना ही पड़ेगा बट यह है कि रोड काफी पतला है तो कि गाईस अभी ना फिलार में अपनी गाड़ी को लेकर उसी जुका पर पोचनी वालों जहां पर ट्रैवर पर चलता हूं और यहांपर नहीं जल्दी से इसको फोड़े जाब काईसर नहीं हलका पर इसको तो गाड़ी में बैठे बैठे नहीं जल्दी से बढ़िए फ्रेंक लिंग बाकि यह तूट ना जाए वह ज्यादा ही हलका बश्यावर्य और चलोगा इसा भी पोच्छों है ट्रैवर के दोस्तों के गर, फिलाल यहां पर में कोई भी नहीं, ओके तो वो देखो, वो खड़ अपना ट्रैवर का दोस्त जल्दी से बात करते हैं, इतनी तेज बारिश हो रही है, और भाई सची में पूरा ही ट्रैवर जैसा, यहां पर देखो, एकदम फुल डांस वांस क इसको भी बचाना है, अब यहां पर निकलने से पहले हैं, मैं एक चीज़ देख लेता हूं, कि ट्रैवर इदर सेफ है, यहां पर अंदर चलते हैं, और इधर सामने कि लाश किसकी बढ़ी हुए, एक सकिन, ओके लाश निया भाई, यह बंदा जिंदा है, इसकी सारी की सारी इसकी बढ़ी है, यहां पर एक बंदा और पड़ा हुए, इधर क्या ही आलत हो चुकी है, तू भी अपनी शकल भाई, इधर तो कोई भी धंका बंदा नहीं है, मतलब भाई, इनके बरोसे में त्रैवर को नहीं चोड़ सकता है, एक एजंट रख देंगे, तो इच्छे लो और यहां पर एक रस्ता ओर है, जहां से ट्रैवर अपना आ जा सकता है, मतलब है अभी नहीं मैं बेसिकली पुरा पुरा ट्रैवर की सेफटी पर ध्यान रख रहा हूँ, क्योंकि टैरिस से बहुत ज़्दा खतर है, यहां सनो कि टैरिस ट्रैवर को अच्छे से पहचानते ह और आके से मार जाए, तो वो चीज मैं बिल्कुल नी चाहता हूँ, तो भी जल्दी से ओ भाई मैंने गलती से गेट तोड़ी दिया, और वैसे गेट जुड़ा भी नहीं था भाई, ऐसे लगा रहे हैं इन्होंने बसे, तो भी जल्दी से मैं अपनी गाड़ी को लेकर यहा से यार, शाम के 6-7 बजने हूँ, लेकिन जो एकडम एक्जाक टाइम है ना, वो भी एक से 2 बजे की बीच का है, पता नहीं यार, क्या सीना है, कहर चोड़ो जू भी है, अभी जल्दी से मैं चलता हूँ सिदा लेस्टर की फैक्टरी में, क्योंकि यार, लेस्टर ना एकद करवाने की कोई जरूत नहीं है, तो फिलाल मैं अपनी गाड़ी सो अतर चुका हूँ, और गाड़ी से मेरे को याद आया, कि जो ट्रैवर के बैग है, वो तो भाई, अपनी कार के अंदर ही रहे के शिर्ट यार, उसको बैग दे नहीं हम बूल गये, लेकिन कोई दिक्कत की बाती है, अभी ना फ्रैंकलिन को एक राउंड वहाँ पर लगाने है, क्योंकि मैंने बोला था कि ट्रैवर के लिए में एक एजेंट वहाँ पर रखना है, ताकि ट्रैवर को कोई भी दिक्कत आए, तो वो सीधा हमें इन्फोर्म कर दे, तो फ्रैंकलिन उस एजेंट के तो चलो, अभी फिलाल मैं अंदर आ गया हूँ, और यहाँ पर देखते हैं, लेस्टर ने क्या प्लैन बनाया है, इसकी फ्रैंड भी यहीं पर है, लेस्टर भी यहीं पर है, और प्लैनिंग तो वहत तकड़ी हुए है, चलो जल्दी से बात करते हैं, और देखते हैं क्या स तो चलो, अभी न मेरी फिलाल लेस्टर से बात हो चुकी है, और लेस्टर यहीं क्या रहा है, और अब हमें बिग माफय के भाई को मानने की कोई भी जुरत नहीं है, हमें सिर्फ उस लोकेशन पर जाना है, और अंडर वाटर माफय को वहां से रस्क्यू करा कर लाना है, लोकेशन ट्रैक होई है, वह है मिलिटरी बेस से अराम से जा सकते हैं, लेकिन यार उस के बात काफी ज्यदा दिक्कत हो सकती है, क्योंकि अगर हम कोई भी हरकत करेंगे तो आर उनका श्रक सीदा हमारे उपर जाएगा, और अगर हम लोग साइट से भी एंटर होगे, तो अभी फिलाल बाहर बहुत तेज बारिश हो रही है तो मेरे साब सभी बाहर जाने का कोई फाइदा निया है जैसी बारे शुर्कते हम लोग बाहर निकलेंगे और छसके नेक्सलिमिजर है उसके साथ मैं एक ऑफसे नि那我們 फिम्स भी निकलने वाली है मतलब क्या ये जो फायर एक्स्टिंग्विशर है अपने लिए एक टाइप से सीक्रिट वैपन का काम करने वाले हैं तो यह यह चार के लेस्टर ने परेश के बारीश रूख चुक यह और मौसम दुबारा से साफ हो गया है और लेस्टर जो अपन लेकर चलते हैं तो की काइज अबीना फिलाल में अपनी लेकर पोच चुका हूं फायर डिपार्टमेंट के पास एक काम करता हूं सीधा जाने से बढ़ी आना एक बारी मैं पतली गली से चुक के देख लेता हूं कि आखिरकार सिक्यूरिटी है यहां पर काफी जदा सिक्यूरिटी हो फिलाल काफी सारे बंदे तो मेरे को खड़े वे नजर आ रहे हैं यह देखो यहां पर एक दो तीन चार पांच और अंदर पर इसको क्या होगा यह उपर तेरी भाइस कि अभी तो मैंने को कुछ कहा भी नहीं बेमतलब मेरे से चोड़े हो रहे हैं अभी इनका कैस मेरे को मूह तोड़ना पड़ेगा बाइगा पर अच्छा है कि मैंने मास्क लगा रुख जाओ नहां पर अपना देशी कट्टा नि अब यहां से निकलते हैं तो चलो आप लोग यहां पर देखी पार हो जो बंदा बिचारा रोड पर गया ता ना गाड़ी वाले ने इतनी तेक करमारी कि वह दुबारा उठी नहीं पाया तो अबीना मेरे को इदर बिल्कुल भी टाइम वेस्ट निकरना है जल्दी से मैं अ पर कैस निकल लेता हूं लेस्टर के पास वापिस से अभीना मेरे को चीज याद है लेस्टर ने मुझे बोला था कि या उसको पांसो मिलियन डॉलर की जरुरत है अब लेस्टर को पता है कि मारे पास 800 मिलियन डॉलर है तो हम लोग मना तो यार देको बिलकुल भी नहीं करे पैसे देने से पहले हैं लेस्टर के जब वापिस आने लगो गए तो अपने लिए कि स्नाइपर का सप्राइसर ले ले लेना और जितने भी स्मोग ग्रिनेट्स की बहुत ज़ादा जरूरत है तो भी जल्दी से आपर में स्मोग लेता हूं आर्मर ले ले लेते हैं यहां प लेस्टर अपना वाला देगा जो कि उसने बनवाया है तो अब जल्दी से मैं अपनी गाड़ी में बैठता हूं और भी ना आसपास कोई ATM वगरा है क्या नियर बाई क्योंकि लेस्टर को मेरे को पैस से वेजने हैं वो भी 500 मिलियन डॉलर मतलब क्यार 800 अपने पास टोटल ह और 500 लेस्टर को देने पड़ेंगे खेर चोटो कोई नहीं अभी जल्दी से ATM ढूनते हैं तो यहाँ पर जस्ट मैंने अपनी गाड़ी राइट मोडी थी और बैंक की आगया पूरा का पूरा तो चलो और अभी फटावर्ट से अपनी गाड़ी को मैं इधर खड़े करता है एक बरी मैं चेक कर लेता हूं कि आखिरकार मेरे पास अभी कितना पैसा बचा हुआ है तो यहां पर अपने बैलेंस में दिखा रहा है पूरी को पूरी तीन सो छे मिलियन डॉलर चलो ठीक है इतना ठीक रहेगा अभी यहां पर 800 मैंने दे दिया है फटवर्ट से काहिस हम मतलब कि हमारे पैसें वह यौ को रहा देगा फिस अगर और वही उसे करना में पाटरी में अभी जली से अंदर चलते हैं यह जो ड्रेस है CT लेकर ये लेकर और शाथ में निकलना है सीधा अंडर वाटर माफिया को बचाने के लिए तो चलो यार जल्दी से कपड़े पहले बदल लेते हैं तो यह दिए निकलता ही है लेकिन साथ के साथ फायर फ्लेम भी निकलती है यह देखो गाइस यह ज़्यादा से अपने ट्रक के अंदर और देखते हैं भी यह यहां पर कितना सेट अप कर दिया लेस्टर ने अभी फिलाल ओ भाई यह कहां खड़े कर रहा है ट्रक भाई इसके अंदर ऐसे लग रहा है यह जो टैनल है ना बनी इस ट्रक के लिए इतना साइज एक्दम फिट है फिलाल यहाँ पर लेस्टर अपना कंप्यूटर का सैट अप कर रहा है उपर चड़के एक बारी देख लेत अभी सीधा लेकर हम लोग निकल लेते हैं मिलिटरी बेस के लिए दूसरी साइट पर यानि जिदर ट्रक के अंदर बैठते हैं और अभी ना फिलाल फ्रैंकिलिंग तू बाद में बैठे हो पहले मेरे को ट्रक भार निकालने दें यहां पर आराम से और सच्छी मियार लेस् बोले का तब इसका गेट बंद कर लेंगे अभी फिलाल हम लोग नॉर्मली रेलवे ट्रैक से निकल लेते हैं थोड़ा आगे तक उसके बाद जब रोड पर जाएंगे तो मैं इसका गेट बंद कर लूँगा वी जल्दी से अपनी गाड़ी को मैं आपर मोड़ता हूं ट्र कुछी जो बेरियर आप फिर बॉल कह सकते हो उनसे पुरा कवर हो रखा है और वो सारी के सारी नहीं मतलब लोहे की हैं जिनके अंदर करंट भी हो सकता है तो लेस्टर ने एक जगा पता करिया जहां पर वो चीज नहीं है तो भी जल्दी से हम लोग वहां पर चलते हैं और काफी नहीं है अगर नहीं हो पाए तो में में गेट से ही जाना पड़ेगा और कोई तरीका लगा के तो भी जल्दी से ने अपने ट्रकों में यहां पर एकदम धीरे-धीरे से नीचे उतारता हूं तो सबसे पहले मुझे वाली रिवर पार करनी पड़ेगी और सामनी की तर यहां से पार कराना मुश्किल है यहां से तो बहुत आराम से हो जाएगी एक तुछ ट्रक हैना इसके टायर भी बहुत चोटे-चोटे हैं हलका सब भी डूप गया ना मतलब कीचर डूचर में फस गया तो बाहर भी निकल बाएगा ऐसा लग रहा है तो चलो को इनीवी फिल बेट करने के बाद वह जो हेली कोटर यहां से जा चुका है तो अभी जल्दी से ना मैं अपने ट्रक को थोड़ा सा ओर आगे लेकर चलता हूं और गया वह सामने वह जो टावर है ना वहीं तक गया और घूम के वापिस आ रहा है अब जब तक वह वापिस है उससे पहले न अपने ट्रक को आगे लेकर चलता हूं नई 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 ओके बच क्या वाई अगर अब नीचे जाता ना तो बहुत बड़ी गरभड हो जाती उम्मीद है अंदर लेस्टर का जो कंप्यूटर होगा रहा है वह बिल्कुल सेफ ही होगा वैसे गिरह तो नही मिलिटरी वायलों का बंदा मेरे को नजर तो नहीं आ रहा है वट यहां पर होते हैं मैं कई बारी आयों मेरे को पीछे की तरफ में बंदे दिखें उक्की एक बंदा सामने बैठा हुआ है तो गरबड हो सकती है वट अकर मैं नीचे से लेके जाऊंगा तो वह नहीं देख चलो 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 बस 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 हो गया हो गया हो गया बस अभी ट्रक फिसले ना तो चलो गैस अभी फिलाल अपने ट्रक को मैं यहां तक लेकर आ चुका हूँ जल्दी से अपने ट्रक को मैं घुमा के इधर ही पार कर देता हूँ तो चलो गैस अभी ना फिलाल मैंने अपने ट्र सब्सक्राइब जगाई होगी और यहाँ पर कुछ जाद आई है वालब दो सोल्डर्स उधर खड़े हैं और चार सोल्डर्स अपना ट्रेनिंग कर रहे हैं तो फ्रैंक्लिंग जल्दी से उपरा अभी एक बारी पर हम लोग अंदर चलेगे ना फिर कोई दिक्कत नहीं आने वाली और लेस्ट फिलाल फ्रैंक्लिंग को आने का वेट करते हैं तो फिलाल फ्रैंक्लिंग भी इस साइड आ चुका है बट हम लोग यहां से आगे नहीं जा सकते क्योंकि सामनी की तरफ में दो तो सोल्डर्स खड़े हैं और इनको हमारे उपर बहुत शक होगा और वैसे हम लोग फायर सब कुछ हो जाएगा फिलाल यह जगा ना पूरी पूरी ऐसी बना रखिया है कोई डिरेक्ली एक बार भी निया सकता तो जल्दी से नहीं यहां पर खड़े होता हूं फिलाल इधर अभी कोई भी नहीं सामनी की तरफ में बंदा है जो कि अपना फुल एक्सराइस करवाने म फिर तो इनको साफ अपने वपर चक हो जाता है लेकिन लेस्टर ने सारे डिसेबल मार दियैं तो जल्दी से हमें लोग यहांपर चड़ती है और यहांपर भी एक रास्ता है तो जल्दी से हमें इस पार चलता है काफी जदा समल के रहना पड़ेगा तो चलो गाई सबीना फिलाल भाग कर इस साइट पर आ चुका है और गाई सामने की तरफ में तीन सोल्जर से जिसमें से दो जा चुके हैं एक ही उधर बचा हुआ है तो गाई सबीना जल्दी से हम लोग उसके पास जलते हैं उसको जला कर उसका खेल खतम कर सकते हैं वरना यार यही बंदा है जो कि हमारा काम खराब करेगा तो चलो गाई सबीना फिलाल यहां पर मैंने इसको जला दिया तो बहुत ही बुरी तरह जला इसको भुजा भी तो भाई कोई ना कोई इसकी आवास सुनकर इधर आ जाए और इस सब कुछ भुजा दो इसको ना काईस मैं सोच रहा हूं इसको ना कोड़े के डब्बे के अंदर ही डाल देते हैं इसका खेल वही खतम हो जाएगा वैसे यार फ्रैंक्लिन ये काम तू कर तो चलो गाईस अभी ना फिलाल सब कुछ एकदम बढ़िया हो चुका है यहां पर काईस अब पहचान में आएगा कोड़ा ही लग रहा है पूरा तो चले अब इन जल्दी से हम लोग यहां से आगे चलते हैं फिलाल उत्तुरी यहां पर तो गाईस तीन-तीन बंदे और अगर इन्होंने हमें देखा तो यह लोग पहचान लेंगे क्योंकि गाईस यह गहीं पर काम करते है इनने पता हो कि यार एक दूसरी की शेकल तो इन तीनों को भी रास्ते से हटाना पड़ेगा क्या अगर इन तीनों को जलाएंगे तो गड़बर हो सकती है क्योंकि यह पूरी को पूरी ओपन फिल्द में है वैसे मेरे पास मस्ता आइडिया है इनको ना पीछे बुलाता ह जाँ मत चलाओ मत भाई है यहां पर हमें देखना पाएंगेशर रहे हो तो चलो गड़ी घटार रहाइं लिती म्यास्तर लाटा कोई गल्दा इस तरफ में मिलटर सूल्दर्स तो नहीं है वो जादा आगे तक आवाज नहीं पोची वैसे मेरे को लग तो रहाग होंगेश और यहाँ पर अभी ना फिलाल हमने एक यहाँ पर जो मतलब fire brigade है उसको ले लिया है तो guys अभी ना जल्दी से यहाँ पर मैंसे आगे लेकर चलता हूँ इसको ना guys मैं पीछे ले जाकर ना पार्क करने वाला हूँ इनके उपर कि यह लोग ना ही अंदर आने देते हैं ना ही यहाँ से भार जाने देते हैं इसलिए अगर हमें गाड़ी चाहिए थी तो सिर्फ सिर्फ इनकी भार से लाने का कोई फायदा है नहीं था और guys यहाँ पर अभी जितनी भी soldiers है ना यह हमें कुछ भी नहीं कहने वाले और अच्छा हुआ कि इन लोग से हम बच गए तो guys अभी ना जल्दी से मैं अपनी यहाँ पर fire brigade लेकर आगे निकलता हूँ और वो जो secret base है ना उसको ढूंते हैं सबसे पहले ना guys कोने में चलता हूँ वहाँ से मेरे को लेस्टर से बात करनी है कि जो आधा काम है वो चुका है अब बाकी आगे क्या काम करना है वो बता वैसे इस तरफ में ट्रक खड़ा हूँ है जल्दी से अपनी मतलब की जो fire brigade 10 को मैं यहाँ पर लेकर चलता हूँ और अभी जल्दी से मैं लेस्टर को को कॉल लगाता हूँ तो की guys अब इना मेरी फिलाल यहाँ पर लेस्टर से प्लान को लेकर बात हो चुकिए और guys लेस्टर ने ना मेरे मुबाइल पर military base का जो map है वो भेस दिया है यहाँ पर ना तीन चांस ही दा मतब तीन बेस है secret जिसके अंदर underwater mafia हो सकता है एक base यहाँ पर है दूसरा base यहाँ पर है और तीसरा base यहाँ पर है तो चलो और अभी एक एक करके मैं सारे base चेक करता हूँ सबसे पहले ना guys चलते हैं हम लोग इस वाले पर बाकियार अभी ना हम लोग अपनी गाड़ी यहाँ पर एकदम अराम से घुमा सकते हैं कोई भी दिक्कत की बात नहीं है और यह देखो मैंने अभी ना guys waypoint लगा है और यह देखो ना मिल जाए मतलब Los Angeles fire department का वरना guys वो मेरे को पहचान जाएगा और फिर गरबर हो सकती है फिलाल यह जगा है और guys यह देखो कितोना तकड़ा secret base है लेकिन इसके अंदर मैं शाज से एक बारी पहले गया हूँ ना एक बारी हम लोग पहले यहां पर आये थे किसी को छुडाने के लिए यह आये थे जहां तक मुझे आदा है ओके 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 अपने diamonds लेने हम लोग यह आप पर वापिस आये थे तो बीने जल्दी से एक बारी मैं इसकेंदर चल कर देखता हूँ वैसे हार secret base के अंदर तो यह लोग मेरे को जाने देंगे आफ ही नहीं देंगे मुझे मालूम नहीं है वैसे अंदर तो हम लोग की जरुत होती होगी यानि की LSI FD वालो की वैसे यह जो gate है पूरा बंद हो चुका है और यह lift इस टाइम पर पूरी locked है तो हम लोग इसके अंदर नहीं जा सकते हमें कोई दूसरे वाले base पर चलना पड़ेगा लेस्टर कहरा है कि वहाँ पर ने एक password डालने का होगा उधर वो जो से हमें pen drive दिये ना वो लगानी है ताकि वो password खुल जाए तो Franklin कहाँ पर रहेगा तो Franklin जल्दी से ट्रक में बैट हो यहाँ पर इस military वाले ने कुछ भी नहीं का यार यानि हम लोग शाय से secret base के अंदर जा सकते हैं अगर हमें password पता है तो वैसे हमें पता तो नहीं है लेस्टरी hack करके बताएगा तो भी जल्दी से अपनी fire brigade को में लेकर चलता हूँ पीछे की side फे तो चलो का यहाँ जल्दी से अपने ट्रक को लेकर दो जगा तो चेक कर चुका हूँ यानि जो पहली जगा वो मैंने आपको दिखाई थी और जो दूसरी जगा है वो है यह tower for लेकर चलता हूँ तीसरी वाली location पर जो मुझे लेस्टर नहीं दी थी क्या पता वहाँ पर कोई ना कोई सीक्रेट लोकेशन हो वैसे यह जट को शैसे मैंने पहले एक बारी चला रहा है तो भी जल्दी से मैं अपने fire ट्रक को आगे लेकर चलता हूँ बागे तो आर आप ल यार पता मेंन सीन के होता है यह रस्ता नहीं है यह पूरी को पूरी एयरलाइन है तो अगर मैं एयरलाइन पर चलाओंगा तो गडबड़ हो सकती है तो गाड़ी जो अपनी रोड पर चलानी चाहिए तो भी जल्दी से मैं अपने fire ट्रक को रास्ते से लेकर जाओंगा ताक यहां पर हमें आना है सामने के तरफ में आप लोग देख पा रहे हैं पांच-पांस soldiers खड़े होने का कोई मतलब नहीं है पीछे दो सीक्रेट बेस थे उसमें एक भी soldiers नहीं था यहां पर पांच-पांस soldiers खड़े हैं अभी जल्दी से मैं अपने ट्रक को ने जाओंगा यहा इनको सीधा जला दूगा तो 3-2-1 जैसे कि आप लोग यहां पर देख पा रहे हैं इनको पूरा भ्योश कर दूगा इनको उठने नहीं देना और भाई आपको पता यह इसका प्रैशर कितना जादा होता उठमत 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 पूरा बिगहा दूगा होली किला दूगा तो ब्योश हो जाएं वैसे और इनकी हाला तो बहुत जादा ही खराब हो गया है इनको जला के भुजा भी देता हूं तूरंत के तूरंत यह मैंने जलाया और साथ के साथ भुजा भी दिया चलो वाई यहां पर दो को खतम करा और फ्रैंक्लिन भार से नहीं जल्दी अंदर से और गाईस यही वो जगा है जहां पर हमें चिप लगा के इसका पासवर्ड हैक करवाना है लेस्टर से फिर यह जो चीजा ना काम करेगी पता नहीं कैसे यह जगा खुल जाएगी मेरे साब से तो अभी जल्दी से देखते हैं क्या करना है तो चलो गाईस अभी न मेरी फिल जल्दी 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 चले जा यार तो काईस अभी फिलाल लेस्टर कह रहा है कि जिसके उपर हम खड़े है ना यह बहुत बड़ी लिफ्ट यानि कि जमीन के अंदर जाने वाली एक से दो मिनिट के अंदर वो इससे हैक कर देगा यार यह क्या सीन है मेरे को समझ नहीं बस यहां पर कोई आना जाए अभी फिलाल किसी को मालूम तो नहीं पड़ा है वट एक हेलिकॉप्टर उड़ रहा है तो वो इधर आएगा तो उसे मालूम पड़ जाएगा तो की जैसे कि आप लोग यहां पर देख पा रहे हो अभी फिलाल इस लिफ्ट की तुरू मैं मिल आगे दो गेट है और यहां वो राइट में भी सिक्योरिटी है और यहां पर एक इधर भी है इसके अंदर चलकर देखते हैं पास्वार डाली खुल गया तो चलो और अभी जल्दी से और आगे चलते हैं फिलाल सामने की तरफ में ना मेरे कुछ चेकिंग करवानी है कि चेकिंग के टाइम पर ना वो लोग तुमारी बोडी के अंदर बुलेट प्रूफ आर्मर डिटेक्ट कर लेंगे और अगर उन्होंने वो चीज़ डिटेक्ट कर ली तो फिर बहुत जादा बड़ी गरबड हो सकती है इसले गाइस ले लेस्टर कह रहा है कि इनका जो लेस्टर ने बोलताना सेम टों सेम हम लोग वैसे वैसे करने वाली लेस्टर ने का था कि जितने बी स्मोक गिरने ड़न हो झाल देना था कि तुम लोग सीटी बन Tanz को बहुत बढ़िया जिछ अभी न पता करते हैं मैं स्संपर 3 बंदे और आ गया करना है इनके उपर मैं स्मोक डालता हूं इन सब चक्कर आने वाले थोड़ी देर की बात ओर है जिसका नहीं करने तो है निजल्डी से हैं अपनी गन लेकर आगे चलता हूं निकल बेटा याँ से, सारे के सारे खासने लग गए ना, होगी ना हालत कराब, इसलिए करता हम मतलो पंगे, तो चलो गाइस, अभी फिलाल इन सब को तो हमने धेर कर दिया है, यहाँ पर और बंदे तो नहीं है न, ओ भाई, सामने से और, ओ भाई, क्या इसके headshot कितना जबर समारा है यार मैंने, फ्रैंकिल जल्दी से तू पीछे के बंदे देख, यहाँ पर मैं लेस्टर को कोल लगाता हूँ, देखते हमें आगे क्या करना चाहिए, अभी फिलाल यहाँ पर एकाद गोली तो पढ़ गी है, लेकिन इतना चलेगा, पुरा आर्मर वार्मर पहर पहन लाश है, बाटर अभी मेरे को समझ नहीं आरहा है, यहाँ पर काफी सारे रूम है, पुरी सारे के सारे लॉक है, लॉक है, पता नइं, क्या सीना यार, पर सारे रूम ब्लॉक है, और अच्छी बात क्यों है कि यहाँ पर अपनी एंट्रेंस थी, काश हमारे पास एक आईडी है कैसे करेंगे मेरे कोई भी नहीं समझा रहा वह तो चलो अभी हम लोग लेस्टर से बात करेंगे यह सारी के सारी गेट लॉग रहे हैं पता नियार इसके अंदर हम लोग कैसे जाएंगे फिलाल यहां पर नगाइस एक रूम हो रहा है यह तो पुरे को पुरा ब्लैक शिशे मतलब अगर हमें नॉर्मल लखने तो नॉर्मल भी रख सकते हैं बट कोई जासे पर्सनल मीटिंग वगारा होती होगी तो यह लोग इसे ब्लैक कर देते होंगे अभी फिलाल यहां पर यह चीज़ तो मैंने पूरी चेक कर लिया है और यहां पर बस एक कंप्यूटर है पता इनका मूँ तोड़ूंगा सबका लोग यहां पर मैंने दुबार से स्मोग डालना शुरू कर दिया है तो यहां पर एक सकिंद यह तो कुछ जादा एक खतरनाक से हो रहे हैं अभी ना इनको मैं बराबरी का मुकाबला करके दिखाता हूं यहां पर यह तो जादा बंदे आ निकल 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 चलोगा अभी इसको मैने वारा यहां पर पीचões पीछे निकल निकल दोर एक बढ़ बढ़ाए स्चया ड़स बहल करते हैं यहां पर पूरे एरिया धुए-ठूआ कर नकाए कर दो जो जो और इसा निंगे लेकिन का सामने इस पोर भी बहुत भागते वाहरे हैं यहां पर बाइब कुछ भी नहीं कर सकते यहां पर जितने भी रूम लॉग थे ना इसके अंदर मेरे सबसे बंदे भरे हुए हैं और इनका पासवार इनी लोग को पता है तो जल्दी से फ यहां पर बस पीछे से बंदे आके मेरे को मारना दे वही कुछ बताएगा कि यह क्या चीज़ है और इसमें से अगर हम कुछ काम का निकाल सकते हैं तो बहुत बड़ी प्रोब्लम है अब जल्दी से जो फोटो है मैंने भेज दिया लेस्टर को और अभी देखते हैं लेस्टर मुश्किल भी हो सकता है जल्दी से लेस्टर से बात करते हैं और देखते हैं क्या सीन हैै अभी अंदर भी हम लोग जादा देर तक सेफ मेरे साब से नहीं टिक पाएंगे यहां पर एक के बाद एक सिक्योरिटी आए जा रही है यह रूम थोड़ा बहुत अच्छा लग रहा है इसके अंदर हम लोग ना सेफ रहते हैं और इसको अगर लॉक कर देंगे तो भी घड़बड ह वैसे यह रूम बिकार है आगे जो नीचे वाला एरिया नहीं वहां पर खाने पीने का भी समान है तो अभी जल्दी से नहीं हम लोग वहां पर चलते हैं पता नहीं अभी हमें क्या करना चाहिए और यहां पर भी काफी सारे बंदे हो सकते हैं तो अभी लेस्टर ही अभी लोग बहुत ही तरह पस चुके हैं तो आप लोग मुझे कमेंट में जाकर जरू बताना कि हमें यहां से निकलने के लिए क्या करना चाहिए और एक के बाद एक कमांड यहां पर आया जारिया स्पीकर्स पे वह भी मिलिटरी वालों की कि सरेंडर कर लो यह वह वह वाल जो रूम है ना ओडिटोरियम टाइप अपने ले थोड़ा बहुत सेफ है बागी देखते हैं लेस्टर कुछ करेगा तो ठीक है बागी आप लोग जाकर यहां कमेंट में बताओ हमें क्या करना चाहिए यहां से निकलने के लिए अंडर वोटर माफय को भी नी बचा पाए और इतने बड़े जाल में आकर भी फस गए अच्छी बात तो है कि कोई भी में पैचान नहीं पाया कि हम लोग माइकल और फ्रैंक लेना है तो चलो गाइस आरा आज किस वाली वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वाली वीडियो चिल लगी हो तो फटरवर से इस वीडि कि अग्में गुष nue यहू में कि अग्मियो में वीड़ा आज बान रुष凌त say